इसमेदर के उपमुखे मंत्री मुकेश अगनी होतृ ने रविवार देर शाम विश्व विख्यात माता श्री चिंतपुर्णी में मन्दिर में माथा टिका डिप्टी सीय मुकेश अगनी होतरी ने मंदिर पहुंच कर विधिवत पूजार्चना की वही हवनियग्य में आहुतियां भी डाली मंदिर में दर्शन के लिए उपमुक्य मंतरी ने मंदिर न्यास द्वारा चलाई जा रही सुगम दर्शन परनाली के तहत 1100 रुपई की परची कटवाई और माईदास सदन से मंदिर परिसर तक गॉल्फ कार्ट में बैठ कर ही पहुंचे लक्षमी दातरों कि दातरों कि तामिया में शें नमस्तिका आपके स्रीटी मी देख रहे हैं और मैं उन्हें किती निसे घ्रचाइब करएं कि अधिक कि अधिक यह कि वह कि अधिक पर लुटिम अधिक पिलन कि जो इस दौरान उपमुक्य मंत्री ने मंदिर क्षित्र में चल रहे विकास कारियों का निरिक्षन किया और अधिकारियों से फीडबैक भी लिया मुकेश अगनी गोत्री के पास भाशा एवं संस्क्रित विभाग का जिम्मा है और उन्होंने कहा कि चिंतपुर्णी मंदिर को भवता परदान करने का पाइलेट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है और आने वाले समय में परदेश के अन्यम मंदिरों का भी काया कल्प किया जाएगा आने वालेट शुरू किया जाएगा एवाग का पास भाशा प्रोजेट शुरू को भी किया जाएगा अदिर शदा का केंदर है और देश दिन्या का शदा यहां पर आता है और इमाचल प्रदेश में प्रेटन की संभावना सिर्फ प्रेटकों की दिष्टी से भी बहुत बड़ा यह केंदर है अधर्मिक प्रेटन जो है जिन्थ पुर्णी नेना देवी जी और बाब बालक्षनाद जी जेवाला जी और कांगरा जी और अश्यामुता जी ये देमिया जो है यहां पर विराजमान है और इसोर यहां पर विराजमान है एक बार तो मैं बिलकु सुपष्ट करना चाहता हूं। यह जाहे वो कुजारी वर्ग है, चाहे वो कोई टैक्सी वलों का वर्ग है, यह सम अपने लोग है। हमारे लोग हैं और इस समय हम इसकी बेवस्था काई चाहते हैं। उसमें हम सबसे सायोग चाहते हैं। क्योंकि सबसे बड़ा काम जो है, मंदेर का परिसर की स्थापना है। यह जगा हमने अकॉयर कर ली है, सब की सहमती से अकॉयर की है। और किसी को मुझे नहीं लगता कि किसी को उस पर आपती हो। और साता की रोटरबे का बुक्तान किया गया है। और उसमें उस बुक्तान के बाद अब उसकी ड्राइंस बन रही हैं। मंदर की भवयता के लिए काम होना है। और मंदर का पैसा मंदर में लगे। उसके लिए एक प्रारूप त्यार होना है। और यह पहला मंदर है। शिंदपुर्णी का जहां पर की इसकी भवयता, इसका अकर्शन उसको कायन करने के लिए कदब उठाए जागा। पाइलट प्रोजेक्ट है। हम सब से सहयों की उमीद रखते है।